गुड मॉर्निंग बच्चों, फ्यूचर जोन क्लास के इस प्लेटफॉर्म से आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। वापस से एग्जाम स्पेशल इस सेशन में 12thphysics के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और छोटे से टॉपिक को डील करने आए हैं। टॉपिक है Critical Angle. हर साल आप क्वेश्चन बैंक उठा कर देख लो, लगभग ईयर में ये क्वेश्चन पूछ रखा है what is critical Angle, और ऑब्जेक्टिव में what is the critical angle for glass, water, diamond वगैरह वगैरह। पहले समझेंगे Critical Angle kya hota hai. वापस ये ऑप्टिक्स का एक सेशन है, बहुत ही मजा आने वाला है। वीडियो पूरा देखें, लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। चलिए critical angle, critical angle define करने से पहले थोड़ा सा हम समय लेंगे रिफ्रैक्शन को समझने के लिए। अगर मान लो किसी मीडियम जिसको हम बोल रहे हैं डेंसर, डेंसर मीडियम से किसी रेयरर मीडियम में हम लाइट को लाते हैं, अगर किसी एंगल पे जीरो डिग्री एंगल पर इंसिडेंस नहीं करवा रहे हैं, किसी पार्टिकुलर एंगल आई पे, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कुछ ना कुछ बढ़ जाता है। अगर यही हम रिफ्रैक्शन करें, पहला मीडियम रेयरर हो और दूसरा मीडियम डेंसर हो, देन एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन घट जाते हैं डेफिनेटली। तो पहली कंडीशन है कि Critical Angle डिफाइंड होने के लिए इंसिडेंट लाइट जो होना पड़ेगा वो डेंसर मीडियम में होना पड़ेगा। रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में लाइट को ले जा करके आप कभी भी Critical Angle अचीव नहीं कर सकते हो, गांठ बांध लोगे। तो अपने को Critical Angle डिफाइन करना है, पहले डिफाइन करते हैं कि अगर angle of incidence denser medium में हो तो एंगल ऑफ इंसिडेंस का वो वैल्यू जिस पे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री बन जाए, मतलब जस्ट वो सरफेस को चूमते हुए निकल जाए। पहले आप फिगर देखेंगे, मेरा ये मीडियम है डेंसर, ये मीडियम है रेयरर, दोनों मीडियम को सेपरेट करने वाला एक सेपरेटर लाइन है। इस पे किसी लाइट को हम लेकर के आए, इसको बोल रहे हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, और इस एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए एक्चुअल पाथ इसका ये था, इस पाथ पे ना जा करके लास्ट जस्ट ग्रेज कर जाए, मतलब इस सरफेस को चूमते हुए ऐसे निकल जाए, मीन्स एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना डिग्री हो जाए, 90 डिग्री। तो उस समय जो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस था वही क्या बन गया, critical. Critical in the sense कि ये जस्ट डेंसर और रेयरर के सरफेस को छोड़ करके निकलता है। इसके बाद अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस का वैल्यू बढ़ाएंगे देन लाइट इस मीडियम में नहीं जा करके उसी मीडियम में चल जाएगा, जिसको बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। बट अभी अपने को क्या करना है, जस्ट ग्रेजिंग करते हुए निकालना है कि एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना रहे, 90 डिग्री। इस कंडीशन के लिए इंसिडेंट मीडियम क्या होना पड़ेगा, डेंसर। डिफाइन कर सकते हैं अपने लैंग्वेज में, the angle of incidence, the angle of incidence in denser medium for which angle of refraction in rarer medium becomes 90 degree, means R का वैल्यू कितना हो जाए 90 डिग्री। तो इस एंगल ऑफ इंसिडेंस को क्या बोलेंगे, is called critical angle. एकदम सरल भाषा में आप समझे कि Critical Angle क्या है। तो पहली कंडीशन की Critical Angle डिफाइंड होने के लिए angle of incidence denser medium में होना बहुत ज़रूरी है। अगर angle of incidence denser medium में है, मतलब इंसिडेंट लाइट डेंसर मीडियम में है, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस का वो वैल्यू जिस पे रिफ्रैक्शन वाला एंगल 90 डिग्री हो जाए, कौन सा एंगल कहलाएगा, Critical Angle. बस यही रहा Critical Angle का एग्जाम्पल कि डेंसर मीडियम में एंगल ऑफ इंसिडेंस डाले और angle of refraction rare medium में कितना बन गया 90 डिग्री, उस समय के एंगल ऑफ इंसिडेंस को क्या बोल दिए, Critical Angle. बस चीज़ों को समझे, जब भी डिफाइन करने को मिले अपने लैंग्वेज में डिफाइन कर दीजिए, सिंपल। अब इसमें कुछ ऑब्जेक्टिव आता है कि वाटर के लिए Critical Angle कितना होता है, glass के लिए कितने होते हैं, diamond के लिए कितना होता है, और इस तीनों में से कोई एक ऑब्जेक्टिव हर साल पूछता है, तो प्लीज़ ध्यान देंगे। अब यहाँ पे अगर हम लगाते हैं फ्रॉम स्नेल्स लॉ, यहाँ मेरा मीडियम, चूंकि हमेशा जिस मीडियम में लाइट इंसिडेंट होता है उसको बोलते हैं मीडियम फर्स्ट, और जिस मीडियम में रिफ्रैक्शन होता है medium two. From Snell's law अपने पास क्या रिजल्ट आता है, sine I by sine R equals mu two by mu one. अच्छा, हम कह दूँ अगर सेकेंड मीडियम एयर हो, if second medium is air means mu two का वैल्यू कितना हो जाए वन, सॉरी म्यू वन का value mu two by mu one, mu two by mu one, हाँ म्यू टू का वैल्यू कितना हो जाएगा वन। सेकेंड मीडियम क्या बन गया एयर, म्यू टू हो गए वन। इस केस में स्नेल्स लॉ क्या हो जाएगा, sine R by sine, sorry sine I by sine R equals to mu two जो कि एयर बन चुका है वन बाई म्यू, जिस मीडियम में हम थे इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है और इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मेरे पास म्यू टू के रूप में वन है। क्लियर, क्योंकि यहाँ पर क्या डाले हुए हैं हम, एयर डाले हुए हैं। ये क्या निकल गया, sine I by sine R बराबर वन बाई म्यू। हम कहूँ if R is equal to ninety degree, अभी कोई जनरल are है, अगर इस आर को हम नाइन्टी कर दूँ then उस समय जब मेरा आई होगा वो कुछ नहीं, Critical Angle आई सी बन जाएगा। इस रिजल्ट को आप यहाँ सब्स्टिट्यूट करो तो क्या बन जाएगा, sine I C by sine ninety is equal to one by mu. Sine ninety one means आप निकाल सकते हो sine I C is equal to one by mu. तो I C is equal to sine inverse one by mu, sine inverse one by mu I C आ जाएगा। अब यहाँ से आप गौर चीज करेंगे, जिस मीडियम का म्यू आप यूज कर रहे हो, जिस मीडियम का म्यू यूज कर रहे हो उस मीडियम का क्या निकल जाएगा, Critical Angle. बट किसके लिए, एयर के लिए। ध्यान देंगे, अगर हम मीडियम कुछ और बदलेंगे, सेकेंड मीडियम एयर ना करके किसी और मीडियम को इंट्रोड्यूस करेंगे, देन यहाँ पर सेकेंड मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बचेगा, यहाँ पर वैल्यू वन नहीं हो पाएंगे। ओके, अब हम बात कर लूँ कि अगर सेकेंड मीडियम एयर में रहे उस केस में यहाँ म्यू अगर ग्लास का डालते हैं, फॉर ग्लास म्यू का वैल्यू कितना होता है, थ्री बाई टू। आप इस वैल्यू को यहाँ पर थ्री बाई टू रिप्लेस कर दो, इसलिए इस केस का जो आईसी निकल जाएगा, आईसी क्या निकल जाएंगे, sine inverse one by three by two, mean sine inverse two by three. और इसको तो आप मैनुअली निकाल नहीं सकते हो, स्टैंडर्ड एंगल नहीं है, आप निकालो बाय यूजिंग कैल्सी। तो यहाँ पर आईसी अप्रॉक्सीमेटली निकल करके आ जाएगा फोर्टी टू डिग्री। एक ऑब्जेक्टिव यहाँ पे कि वाट ग्लास के लिए जो अपने पास Critical Angle का वैल्यू आता है वो कितना आता है, फोर्टी टू डिग्री। मतलब फोर्टी टू डिग्री तक वो रिफ्रैक्शन करेगा, फोर्टी टू डिग्री के बाद के एंगल पर वो टी आई आर रिफ्लेक्शन कर लेंगे। वैसे ही फॉर वाटर, आप वाटर के लिए जाओगे तो वाटर का म्यू कितना होता है, फोर बाई थ्री। वाटर के म्यू होते हैं फोर बाई थ्री। उस केस में वाटर का आईसी क्या निकल जाएगा, sine inverse one by mu, मतलब हो जाएगा थ्री बाई फोर। और इसको आप निकालो कैल्सी, तो ये अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी नाइन डिग्री के आसपास आते हैं। वाटर के लिए Critical Angle कितना होता है, forty nine degree. For diamond, diamond का जो म्यू होता है वो होता है टू पॉइंट फोर टू। Diamond का म्यू होता है टू पॉइंट फोर टू। तो इसका अगर हम आईसी निकालेंगे क्या आ जाएगा, साइन इनवर्स में one by two point four two. और ये अप्रॉक्सीमेटली इसका जो आईसी निकल रहा है आई क्रिटिकल, ये अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी फोर डिग्री निकल के आते हैं। यहाँ से आपके पास छः ऑब्जेक्टिव बन गया कि ग्लास का म्यू कितना होता है, ग्लास के लिए आईसी का वैल्यू कितना होता है, वाटर का म्यू कितना होता है, वाटर के लिए आईसी का वैल्यू कितना होता है, diamond का म्यू कितना होता है और diamond के लिए आईसी का वैल्यू कितना होता है। और बी रिमेंबर, यहाँ फोर्टी टू डिग्री ग्लास के लिए, फोर्टी नाइन डिग्री वाटर के लिए एंड ट्वेंटी फोर डिग्री diamond के लिए। इस तीनों में से कोई एक क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में रहेगा, फिक्स्ड है, गांठ बांधोगे। तो आज का ये छोटा सा लेक्चर रहा, लेकिन बहुत काम का लेक्चर रहे। क्या था, Critical Angle. ऐसे ही आप रेगुलर यहाँ बने रहें, आगे बढ़ते रहें। Okay, bye.